अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, आज हम टीचिंग का एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट देखने जा रहे हैं, फीचर देखने जा रहे हैं जो बुक रीडिंग में बच्चों को आ, कैसे सपोर्ट करता है कि ना सिर्फ वो कहानी को समझ सकें कि इस कहानी में क्या हो रहा है और उनकी जो इंगेजमेंट है वो कहानी पे ही फोकस रहे। कहानी उन्हें तभी समझ आएगी जब वो इधर उधर नहीं देखेंगे और उनका कहानी में इंटरेस्ट रिटेन रहेगा, यानी रीडिंग एंगेजमेंट उसकी तरफ रहेगी। टीचर कैसे इस रीडिंग एंगेजमेंट को पैदा करता है, उसमें एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टेक्निक है प्रॉम्प्ट्स की, कि जब हम कहानी पढ़ रहे होते हैं तो एकदम हम कहानी पे एक जगह पे पोज ले लेते हैं। हो सकता है वो कोई ऐसा जुमला हो जो ज़रा मुश्किल हो, कोई ऐसी टर्मिनोलॉजी हो जो ज़रा मुश्किल हो, या कोई ऐसा मोड़ हो कहानी पे जिसमें हमें कोई चीज़ पहले से याद करनी पड़े तो समझ आएगा कि इस कहानी में ये हो क्या रहा है। जब टीचर पोज लेता है तो बच्चों के आगे सवाल करता है। सवाल का मकसद ये नहीं होता कि बच्चे कंफ्यूज हो जाएं। सवाल का मकसद ये होता है यहाँ पे कि सवाल के साथ साथ वो क्यूज़ भी देता है, उनको इशारे भी देता है ताकि वो खुद उस जवाब तक पहुँच जाएं, ना कि वो सवाल भी करे और उसका कोई स्ट्रेट फॉरवर्ड जवाब भी आ जाए। तो जब हम एक इंटरेस्टिंग किस्म के सवालात करते हैं, सवालात में इशारे देते हैं, क्यूज़ देते हैं, प्रॉम्प्ट्स देते हैं, तो बच्चे खुद ही उस सवाल के जवाब तक पहुँच जाते हैं और वो उनकी अटेंशन जहाँ कहीं भी होती है वापस कहानी के प्लॉट की तरफ आ जाती है। अब ये जो प्रॉम्प्ट का वर्ड हम इस्तेमाल कर रहे हैं, टीचर इसे वैरायटी ऑफ मेथड्स के साथ इस्तेमाल करते हैं। इसका कोई एक तरीका नहीं है इस्तेमाल करने का। अब एक का फ़ायदा हमें प्रॉम्प्ट इस्तेमाल करने का ये होता है कि इसके अंदर हम बच्चों के साथ एक मीनिंगफुल एंगेजमेंट करते हैं, अच्छा डायलॉग जो है कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं। ये कोई आम गुफ्तो शनीद नहीं होती जब हम रीडिंग कर रहे होते हैं, ये स्पेसिफिक गुफ्तो शनीद होती है या आम सवालात नहीं होते जो उसी कहानी से मुतल्लिक होते हैं जो हम पढ़ रहे होते हैं। इसका मतलब ये है कि बच्चों का एंगेज रहना ज़रूरी है ताकि वो आपका सवाल समझ सकें और आपके इशारों को भी समझ सकें कि आपने ये अभी पढ़ा था, आपने इसको पहले एक्सपीरियंस किया हुआ है, या अभी हमने थोड़ी देर पहले ही ये एक्टिविटी की है, उसमें ये सामान इस्तेमाल किया है, उस चीज़ का क्या नाम है। सो ये जो आपकी सोफिस्टिकेटेड वोकैबुलरी है और जिस आप बेहतर तरीके से आप उनसे सवालात करते हैं, उसके अंदर एक इंपॉर्टेंट लैंग्वेज कॉम्प्लेक्सिटी मौजूद होती है जो बुनियादी तौर पे बच्चों को आ, आपके सवाल के जवाब तक पहुंचा देती है और आपकी एक ज़बरदस्त किस्म की मीनिंगफुल एंगेजमेंट जो होती है बुक रीडिंग के दौरान बच्चों से हो रही होती है, जो इंटेलेक्चुअल आपकी एंगेजमेंट है। आ, बच्चे जो हैं बुनियादी तौर पे उन सवालों के जवाब बड़े ही इंटरेस्टिंग तरीके से देते हैं जिन पे आपकी एक्सपेक्टेशन हो कि वो कोई अच्छा जवाब देंगे या आप उनसे एक इंटरेस्टिंग उनका इनपुट लेना चाह रहे हो, तो वो आपका सवाल सुनते भी हैं, उसके बारे में सोचते भी हैं और आपको कोई बेहतरीन जवाब देने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर सवालात मीनिंगलेस होंगे और सिर्फ आम कमेंट्स होंगे तो मोस्ट ऑफ द टाइम बच्चे ज़रूरी नहीं है कि आपको उस सवालों के जवाब दें या अपना इंटरेस्ट शो करें अगर वो सवाल इंटरेस्टिंग नहीं होंगे। डायलॉजिक बुक रीडिंग एक टर्म है जो कि हम ऑलरेडी पढ़ भी चुके हैं कि इसमें हम एक मीनिंगफुल डायलॉग जो है बच्चों से बुक रीडिंग के दौरान जो है वो इंगेज करते हैं, जिसकी वजह से बच्चों की जो स्पोकन लैंग्वेज स्किल है, स्पेशली उनकी वोकेबलरी जो है वो बहुत ही इम्प्रूव हो जाती है। डायलॉजिक रीडिंग के अंदर जो बच्चे हैं, एडल्ट हैं, आ, उन दोनों के दरमियान जो सवाल जवाब हो रहे होते हैं और एडल्ट उन्हें क्यूज़ दे रहे होते हैं, प्रॉम्प्ट्स दे रहे होते हैं, तो बच्चों उन सवालों के जवाब तक बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से पहुंच जाते हैं। अब इन सवालों को समझने के लिए ज़रूरी है कि हम देखें कि इसमें हमारे पास क्या क्या वैरायटी मौजूद है। सो मैंने आपको पहले बताया कि प्रॉम्प्ट देने का कोई एक तरीका नहीं है, वैरायटीज़ मौजूद हैं, कुछ हमारे सामने, कुछ आप खुद एक्सप्लोर कर सकते हैं। कंप्लीशन प्रॉम्प्ट्स, मिसाल के तौर पे आप fill in the type, fill in the blanks type एक सवाल बच्चों से पूछ सकते हैं कि यहाँ क्या आना चाहिए था या यहाँ कौन सा कैरेक्टर था। बच्चे एकदम अटेंशन फोकस करते हैं, आपको उसका जवाब रिकॉल करके दे सकते हैं, उन्हें कहानी को याद करना पड़ेगा कि पहले वो क्या सुन रहे थे। और डब्ल्यू एच प्रॉम्प्ट्स, क्यों, क्या, कैसे, कहाँ, क्यों कर, what, when, where, why, how वाले सवालात आप कर सकते हैं। उसके थ्रू भी बच्चे आपको जवाब देते हैं, उनकी अटेंशन आपकी तरफ फोकस होती है। डिस्टेंसिंग प्रॉम्प्ट्स वो प्रॉम्प्ट्स होते हैं जिसमें बच्चों से आप कहानी से रिलेटेड सवाल करने की जगह ये सवाल करते हैं कि क्या आपने भी ज़िंदगी का कोई ऐसा इवेंट एक्सपीरियंस किया है जैसे कि इस कहानी का कैरेक्टर कर रहा है। और आपको पता है ना कि बच्चों की जो कहानी में कैरेक्टर्स होते हैं वो वही कैरेक्टर्स होते हैं जैसे बच्चे होते हैं और उनके वही प्रॉब्लम्स डिस्कस किए जाते हैं अच्छी कहानियों में जो बच्चों को प्रॉब्लम्स होते हैं, तो डेफिनेटली बच्चे उन्हें अपनी पर्सनल लेवल पे एक्सपीरियंस कर रहे होते हैं। तो आप जब ऐसे सवालात करते हैं तो बच्चे आपको उसका भी इंटेलेक्चुअली सोच के जवाब देते हैं। ओपन एंडेड प्रॉम्प्ट्स बहुत ही बेहतर होते हैं जिनके जवाब कहानी के अंदर से ना हो या यस या नो के अंदर जवाब ना हो। अब इसका हमारे पास फ़ायदा क्या है? टीचर्स जो वैरायटी ऑफ प्रॉम्प्ट्स इस्तेमाल करते हैं Shared Book Reading के अंदर, आ, उसके अंदर मल्टीपल किस्म की बच्चों की कॉग्निटिव एबिलिटीज़ डेवलप होती हैं। कॉग्निटिव एबिलिटीज़ सोचने की सलाहियत, वो लोअर लेवल की भी हो सकती हैं, हायर लेवल की भी हो सकती हैं। अगर आपके सवालात जो हैं लोअर लेवल के हैं, मिसाल के तौर पे आप fill in the blank type of question कर रहे हैं आ, या आपके सवालात ज़्यादा चैलेंजिंग नहीं हैं, तो बच्चों की जो है ज़्यादातर वोकेबलरी से रिलेटेड इस किस्म की चीज़ें जो हैं वो डेवलप हो जाती हैं। आ, ये आपकी लोअर लेवल कॉग्निटिव एबिलिटीज़ हैं, उन्हें मतलब पता चल जाते हैं, ग्रामर की टर्म्स पता चल जाती हैं, वो आपको येस और नो में जवाब दे सकते हैं। जितने सवालात आपके हायर ऑर्डर मेंटल कैपेबिलिटीज़ के होते हैं बच्चों की, उतनी अच्छी लैंग्वेज में कॉग्निटिव एबिलिटीज़ डेवलप होती हैं। आ, मिसाल के तौर पे ये डब्ल्यू एच प्रॉम्प्ट्स जो हैं ये लोअर लेवल के सवालात होते हैं और इससे लोअर लेवल की मेंटल कैपेबिलिटीज़ होंगी। ओपन एंडेड क्वेश्चन जो हैं उससे ज़्यादा हायर लेवल की कैपेबिलिटीज़ डेवलप हो सकती हैं। अब हम देखते हैं कि हाई डिमांड प्रॉम्प्ट जो हैं वो मुख्तलिफ लेवल के ऊपर हम किस किस्म के पूछते हैं। मिसाल के तौर पर उस कॉन्टेक्स्ट से ना पूछें, आप जिस कहानी पढ़ा रहे हैं कहानी को उनकी ज़ाती ज़िंदगी तक ले जाएं और वहाँ से सवालात करें तो बच्चों की high order mental capabilities develop होंगी।
ओपन एंडेड क्वेश्चन में बच्चे जो हैं लॉन्गर रिस्पॉन्स दे सकते हैं, आपको एग्जांपल्स दे सकते हैं और इसी तरीके से डिफरेंट वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं वो इस्तेमाल कर सकते हैं। जो क्लोज एंडेड क्वेश्चन होते हैं जिसका येस और नो में या एक ही वर्ड में जवाब होता है, उसमें आपकी वोकेबलरी तो बच्चों की अच्छी हो जाती है, लेकिन उनकी हायर ऑर्डर थिंकिंग प्रोसेसेस या कॉग्निटिव स्किल डेवलप नहीं हो पाती और इसके साथ साथ उनकी एब्स्ट्रैक्ट थिंकिंग डेवलप नहीं हो पाती। उसके लिए ज़रूरी है कि हम उनसे अच्छे क्वेश्चंस करें और उन्हें अच्छे किस्म के क्यूज़ दें ताकि वो अच्छे जवाबों तक पहुंच सकें।